बसंत आ गई है चलो अपने बगीचे में जादूई बीज लगाते हैं चलो ये देखें हमें कौन से बीज मिले पहला वाला सफेध है और इसे हम यहाँ पर लगाएंगे अब हमारा दिफरा बीज आने वाला है ये है नारंगी चलो इसे यहीं पर लगा देते हैं और हमारा अगला बीज है यानि तीसरा हरा चलिए इसे यहाँ पर लगा देते हैं अब हमारा चौथा बीज है ये बैंगनी रंग का मुझे पसंद है इसे यहाँ पीछे लगा देते हैं और आखिर में हमारा पांचवा रंग नीला है और इसे हम बिलकुल पीछे लगाएंगे अब हम बगीचे में पानी डालेंगे ये जरूरी भी है बगीचे को बढ़ाने के लिए और क्या करना चाहिए सूर्या सही कहा पर वो चमकने के लिए तयार नहीं है पर हम इसके साथ खे अभी और पीली वाली बैंगनी और हरी वाली चलो इसे खिलोने में रखते हैं अब अपने भालू को इंद्र धनुष्ट से नीचे लेके जाएंगे वा उसे जाते देखो उसने गेंड उठाई और रास्ते में जाके फेग दी मुझे लगता है सूर्या को गर्म करने का ये अच्छा अभ्यास है और बहुत जल्दी वो चमकने वाला है चलिए देखते हैं क्या सूर्य में कोई गर्माहट आई देखिए हमारा सूर्य गर्म होना शुरू हो गया पर लगता है वो अभी तयार नहीं है अब इसे गुमा कर देखते हैं कि हम दूसरी तरफ से क्या कर सकत ओ उस गाड़ी को देखिए ये नीली और गुलाबी है ये उपर से और नीचे से एक जैसी है शायद इससे बात बन जाए ये गई देखो ये कैसे उपर नीचे पलट जाती है ये काम कर गया सूर्य में गर्मी आ गई वा ये देखो ये तो चमक रहा है अब सूर्य देव को धन्यवाद, हमारा बगीचा गाजर से भर गया और ऐसा लगता है कि सूर्य ने इन पक्षियों को जगा दिया और इन नन्य पक्षियों को भूक भी लगी है और आप पक्षियों के पिता इन्हे कीडे खिलाएंगे चलिए देखें वो कितने खाता है आप भी हमारे साथ गि पक्षियों के पिता आराम करना चाहते हैं पर बच्चे अभी भी भूके हैं इसलिए पक्षियों के मा कीडों को ढूनने की कोशिश करेंगी चलिए देखते हैं वो और कितने खा सकता है याद रखना वो नौ खा चुका है अब हो गए दस ग्यारहा बारहा तेरहा चौदहा पंद रहा ओहो इसका मतलब इसका पेट भर गया अब पक्षियों की मा भी थोड़ा हाराम चाहेंगी अब नन्ने पक्षि का पेट भर गया इसलिए अब समय हो गया गाजर की फसल काटने का मुझे लगता है हरा चेम्टा हमारे काम को सरल बनाएगा ये एक ये छोटी वाली से हो गए दो अब हमारे पास हैं तीन चार अब ये एक और बाकी है और ये बड़ी वाली से हो गए पांच चलिए अब इसे चांट कर छोटे से बड़े क्रम में लगाते हैं तो सबसे पहले हम बड़ी गाजर को ढूंडेंगे ये दो थोड़ी बड़ी लग रही है ये बाई तरफ वाली बड़ी है इसे यहाँ पर रखते हैं और ये वाली इसके आगे और ये वाली लगती है अगली बड़ी इसे हम इनके आगे रखेंगे अब चाहिए सबसे चोटी इन दोनों में से कौनसी वाली चोटी दिखती है ये वाली चोटी दिख रही है तो ये वाली यहाँ जाएगी और चोटी यहाँ पर ये है सबसे चोटी चोटी, मध्यम बड़ी, सबसे बड़ी अब हम देख सकते हैं बगीचे का तालाब मचलियों से भरा है क्या इस टंडे से हम इन्हें बाहर निकाल सकते हैं? धीरे, धीरे आ, एक पकड़ी गई और ये लाल मचली लगती है इसे यहां रखिए और देखिए कि हम और कितने पकड़ सकते हैं ओए, देखो हमें एक और मचली मिली ये पीले रंकी है इसे हमारे लाल मित्र के साथ रखेंगे क्या हम और पकड़ सकते हैं? हमने कर दिया, हमने एक और मचली पकड़ ली और ये हरे रंकी है अब हमारे पास तीन मचलियां है और दो तालाब में क्या हम इन्हें भी पकड़ सकते हैं? ओए एक और आ गई हमने नीली मचली पकड़ी अब हमारे पास चार मचलियां है केवल एक तालाब में बची है ये आखरी वाली चलिए पकड़ते हैं हमने पकड़ ली ये नारंगी रंकी है बहुत बढ़िया दोस्तों हमने सारी मचलियां पकड़ ली वाँ सब के लिए मुझे बगीचे में खेल कर बहुत मज़ा आया अगर आपको भी आया तो अभी लाइक बटन पर क्लिक करें उमेद है आपको मज़ा आया होगा अगली बार फिर केलेंगे तब तक इंतजार कीजिए